दिग्गज IT कंपनियों के नतीजे आना शुरू हो चुके हैं। कल TCS ने अपने नतीजे घोषित किए हैं। तो सबसे पहले TCS के नंबर समझ लेते हैं कैसे रहे और उसके बाद बाकी सारी खबरें भी हम देखेंगे। TCS पर नतीजे बताने के लिए हमारे साथ आशीषा जुड़ चुकी हैं। आशीषा, बताइए TCS के नंबर्स कैसे रहे और नतीजों पर ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट्स क्या कह रही हैं?
चौथी तिमाही के TCS के नतीजे अनुमान से कमज़ोर थे इस क्वार्टर में। मैनेजमेंट कमेंट्री भी इनफैक्ट क्वाइट कॉशियस थी। बीएफएसआई जो banking and financial services segment है उस पर कंपनी ने कॉशियस कमेंट्री दी है इस क्वार्टर में। मार्जिन्स की बात करें तो 50 बेसिस पॉइंट्स का एक्सपेंशन एक्सपेक्टेड था इस क्वार्टर में सीक्वेंशियल बेसिस पर, लेकिन वो अनुमान से कमज़ोर आए हैं। सीक्वेंशियल बेसिस पर मार्जिन 24.5 परसेंट पर आए हैं, जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर स्टेडी रहे हैं। डील विन्स की बात करें तो डील विन्स इस क्वार्टर में काफ़ी स्ट्रॉन्ग आए हैं। टेन बिलियन डॉलर्स पर डील विन्स है। आ, याद रखें मैनेजमेंट ने इस साल गाइडेंस दी थी डील विन्स की सेवन से नाइन बिलियन डॉलर्स की रेंज, और मैनेजमेंट ने एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए भी वो डील विन की गाइडेंस मेंटेन करी है। सो सेवन से नाइन बिलियन डॉलर्स का रेंज दिया है कंपनी ने डील विन्स के लिए एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए। नतीजों की बात करें तो रेवेन्यूज में 1.6 परसेंट का अपटिक देखने को मिला सीक्वेंशियल बेसिस पर। मार्जिन्स जैसे मैंने बताया 24.5 परसेंट पे आए हैं इस क्वार्टर में, स्टेडी रहे हैं सीक्वेंशियल बेसिस पर। इसके अलावा याद रखें के कृतिवासन को कंपनी ने नियुक्त किया था, राजेश गोपीनाथन इस्तीफा दे दिया था कुछ दिनों पहले, लेकिन अब अपॉइंटमेंट प्रीपोन कर दिया गया है जो पहले सितंबर में होने वाला था। अब फर्स्ट जून से के कृतिवासन अपनी पोजीशन ले लेंगे सीईओ और एमडी के तौर पर। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट खबर है TCS को लेकर। इसके अलावा Brokerages की क्या राय है उस पर भी नजर डाल लेते हैं। तो सबसे पहले JP Morgan की रिपोर्ट आई है जहां उन्होंने अंडरवेट की राय बरकरार रखी है, टारगेट दिया है टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ प्रति शेयर का TCS पर। उनका मानना है कि क्वार्टर फोर चौथी तिमाही के नतीजे अनुमान से कमज़ोर थे, यूएस में वीकनेस देखने के चलते नतीजे कमज़ोर दिखे इस क्वार्टर में। उन्होंने रेवेन्यू एस्टिमेट्स कम कर दिए हैं, मार्जिन एस्टिमेट्स भी कम कर दिए हैं और उसी के चलते ईपीएस कट किए हैं टू परसेंट से अगले कमिंग क्वार्टर्स के लिए। डिमांड की बात करें तो JP Morgan का मानना है कि डिमांड काफ़ी वीक है, टर्न अराउंड की कोई उम्मीद नहीं है अभी के हिसाब से, और फर्स्ट क्वार्टर 24 के नतीजे कमज़ोर होंगे जिसके चलते फुल ईयर ग्रोथ गाइडेंस पर भी इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। इसके अलावा Morgan Stanley की भी रिपोर्ट आई है TCS पर, जहां उन्होंने इक्वल वेट की रेटिंग बरकरार रखी है और थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड and fifty rupees प्रति शेयर का टारगेट दिया है। उन्होंने कहा कि नियर टर्म विजिबिलिटी काफ़ी लो है, मैनेजमेंट कमेंट्री काफ़ी कॉशियस थी, फोर्थ क्वार्टर एफ वाई ट्वेंटी थ्री के नतीजे अनुमान से कमज़ोर थे, कमेंट्री कमज़ोर थी और क्लैरिटी नहीं है आगे के कमिंग क्वार्टर्स के लिए। मार्जिन्स की बात करें तो मार्जिन टेलविंड्स है इस क्वार्टर में, लेकिन वीक ऑपरेटिंग लेवरेज के चलते मार्जिन टेलविंड्स का कंपनी एंजॉय नहीं कर पाई बेनिफिट्स। उन्होंने भी ईपीएस एस्टिमेट्स घटा दिए हैं। एफ वाई ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव के ईपीएस एस्टिमेट्स Morgan Stanley ने एक से दो प्रतिशत तक घटा दिए हैं। इसके अलावा Jefferies की भी एक रिपोर्ट आई है जहां उन्होंने होल्ड की रेटिंग बरकरार रखी है और टारगेट दिया है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ प्रति शेयर का। उन्होंने कहा कि फोर्थ क्वार्टर के नतीजे कमज़ोर थे, सेंटिमेंट अभी काफ़ी कमज़ोर होता हुआ नजर आ रहा है। Order bookings year on year basis पर कंपेयर करें तो काफ़ी कमज़ोर थे इस क्वार्टर में। इलेवन एंड हाफ परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिला ऑर्डर बुकिंग्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। मैंने बताया टेन बिलियन डॉलर्स पर ऑर्डर विंस आई है इस क्वार्टर में। हेडकाउंट एडिशन में भी मॉडरेशन देखने को मिला, फुल ईयर एफ वाई ट्वेंटी थ्री में मॉडरेशन देखने को मिला। मार्जिन्स सब कॉन्ट्रैक्टिंग कॉस्ट कम हुए थे और इसी के चलते मार्जिन्स फ्लैट रहे हैं सीक्वेंशियल बेसिस पर। सो ऑल इन ऑल नतीजे कमजोर रहे हैं और Brokerages की भी यही राय आती हुई नजर आ रही है।
हम्म, तो नतीजे कमज़ोर हैं TCS के और ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट भी उसी तरफ इंडिकेट कर रही हैं, तो आज उसका असर आज हम Stock पर देख सकते हैं और बाकी IT stocks पर भी इसका असर पड़ सकता है। हालांकि इन्फोसिस के भी नतीजे आज आने वाले हैं, कैसे नंबर्स रहेंगे वो हम आगे समझेंगे, लेकिन इस बीच IT stocks पर नजर रखिए क्योंकि TCS के नतीजे कमजोर आए तो उसका असर आज यहाँ पर हम जरूर देखेंगे।